आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों के लिए बहुत एक्साइटिंग आप लोग का वज़र एक्स का ट्रिक लेकर आया हूँ काइंडली वीडियो को इन तक जरूर देखे और यहाँ पर मैं आप सभी हों को पूरी की पूरी जान कर यहाँ पर दिये सकूँ तो मैं अलडिए इस के ऊपर एक और वीडियो बना था आप लोग उसको चेक आउट कर सकते हूँ उस trick के उपर ठीक है मैं आपको बताया था उसमें कैसे क्या कर सकते हूं यहाँ पर मैं आपको पूरी के पूरी जयन कर दूँगा आपका यहाँ पर कितना loss होगा कितने profit होगा और क्या आप यहाँ से पैसा कमा पाएंगे या नहीं ठीक है so guys मैं आपको एक example देना चाहूँगा ठीक है मैं last time आपको बताया था कि आप लोग ये trick कर सकते हो but the thing is that कि आप लोग मलब INR से WRX या USDT मलब USDT पे buy करके INR पे sell करना INR पे buy करके USDT पे sell करना guys most of the बंदे बोलते हैं कि ये fake है guys येसे नहीं होता है देखो first thing यहाँ पर है क्या है दो चीदे यहाँ पर important है पहली चीज़ यह है आपका सभी crypto के उपर ये trick काम नहीं करता है ठीक है ये trick हर जगा पे काम नहीं करता है पहली warning है और दूसरी ये रहता है कि like ये भी depend करता है कहाँ पर ज़्यादा बंदे trade कर रहे हैं क्या trick के माध्यम से या इसी pair पे ज़्यादा बंदे trade कर रहे हैं अगर आप लोग देखोगे कभी भी BTC pair पर कभी भी WRX के अंदर इतना ज़्यादा amount का sale या नहीं होता है देखो मैं एक बार अपनी exchange पर आया हूँ और यहाँ पर volume ज़्यादा है Ethereum पर volume ज़्यादा है तो मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगा ठीक है एक बार मैं इसकी chart निकालने दो ठीक है यह है पांच मिनिट की chart में एक बार तीन दीन का chart दिखाता हूँ और यहाँ पर trades पर जाता हूँ तीस मिनिट छे आठ मिनिट का ग्याप रहता है अगर आप BTC में लेते हो similarly USDD पर अगर आप लोग लेते हो यहाँ पर भी उस type का रहता है पर यहाँ पर थोड़ी सी कम रहता है as compared to WRX and BTC देखो यहाँ पर हर coin पर ऐसा नहीं होता है ठीक है मैं आपको एक example देना चाहूँगा ठीक है एक coin है DOC coin ठीक है यहाँ पर इसकी price है 6.489 रुपी गाइस most of the बंदे बोलते हैं कि 0.4% fee like 0.2% maker fee and 0.2% taker fee गाइस यह कितना amount का होता है पता है आपको कितना होता है 0.4% जो अभी लोग बोलते हैं कि कितना amount का होता है इसका भी भी चेक करना एक लाख अगर आप लोग डालोगे amount उसकी amount अगर आप लोग देखोगे कि कितना amount का होता है तो उसकी fee अल्मूश्ट अल्मूश्ट आप लोग को 400 रुपे लग जाएगा 0.4% उता ही होता है ठीक है 400 रुपे तक ही रहता है ठीक है अगर आप 400 रुपे एक लाख में चलता है तो अगर आपको यहाँ पर 12% की profit होता है और उसे 400 रुपे चलता है 12,000 की profit से 400 रुपे जलेगा तो आप उसको देखोगे कि अगर भी कोई भी बन्दा नहीं देखेगा मैं आपको यह example का proof भी दिखाना चाहूँगा मैं अपनी calculator को open करके बैठा हूँ यहाँ पर यहाँ पर आप लोग देख सकते हो WRX पेर पर 7.373 रुपे चल लाए ठीक है मैं एक बार 7.373 माइनस कर लेता हूँ INR पे आप खरीदोगे 6.489 इसके प्राइस है 6.489 इतना होता है 0.884 और equal to इतना है और divided by 6.489 ठीक है कितना हुआ 6.489 ठीक है अब यह होता है 0.13 इंटू 100 कर दोगे तो आपका मिल जाएगा यह 13.62 परसेंट होता है मतलब एक लाग का अगर आप लोग यहाँ पर भी ट्रेड लगाते हो तो आप लोग को यहाँ पर 13.000 का प्रॉफिट देखने को मिलेगा और वहाँ पर 400 रुपए कार देना तो 13.6 परसेंट मतलब 13.600 उसमें से 400 रुपए कार देना तो आपका 13.200 रुपए मिलता है Well, I will inform you यहाँ पर आप लोग को 13.000 रुपए मिल रहा है यह कुछ यह नहीं होता है आप लोग यहाँ पर खुद देख सकते हों किते किते में ट्रेड हो रहा है I will say one thing आप लोग को कि WRX में जो orders value रहता है ना आप लोग यहाँ पर करते हो तो तो इसलिए मैं आपको suggest यह नहीं करूँगा कि आप लोग high amount का यहाँ पर लगा सके Guys, यहाँ पर थोड़ी सी amount आप लोग का Like a little bit amount यहाँ पर बनता है But आप लोग को यहाँ पर profit होके जाता है यह आप लोग को मैं बोल सकता हूँ ठीक है, इसमें भी profit होता है थोड़ी बहुत अमारे जिन में profit आप लोग को मिल जाता है ठीक है, अगर आप 2-3,000 में भी trade करोगे तब भी आप लोग को मिल जाएगा Guys, profit में ही रहोगे But less amount की profit रहेगा अप लोग को यह बोलने चाहूँगा And जो भी मेरे last video में comment किया था कि भाई, यह नहीं होता है, वो नहीं होता है आपको, मैं मेरे last time की भी proof दिखाया था And इस time की भी आप लोग को proof एक बार दिखाना चाहूँगा Okay, well guys, आप लोग को यहां पर दिखाना चाहूँगा मैं 13th August को एक बार trade किया था मैं currently इससे पैसा नहीं कमाता हूँ Directly मैं आज के time पे जो भी कमाता हूँ Future से, Binance के Future trade करके मैं वहां से अच्छे कासी कमा लेता हूँ आप लोग वहां पर भी trade करना सिख लिजी आप लोग को अगर चाहते हूँ उसके उपर कैसे trade करते हैं उसके लिए भी मैं वीडियो आप लोग को लिए बना सकता हूँ आप लोग देख सकते हैं मैं Dizzy Byte यहाँ पर 1097 रुपी में खरीदा था और यहाँ पर जब भी मैं Dizzy Byte की sale लगाया हूँ यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं USDT पर लगाया हूँ यह 16 डॉलार के असपास में लगाया हूँ एक अच्छी कासी amount की रुपीज है आप लोग यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 16 डॉलार आप लोग को कितनी amount का पलता है आप लोग देख लीजिए एक बार 1178 डॉपीज लगता है तो कैसे ही आप लोग यहाँ पर short time में थोड़ी बहुत यहाँ पर कमा सकते हैं but I will not suggest you कि आप लोग यहाँ पर बड़ी amount का केजिए आप लोग अगर भी कभी भी बड़ी amount है तो आप लोग definitely 4-5 विभाग कर दीजिए 10-10 कर लीजिए याने तो 20-20% करके कर जिए याने तो 30% याने तो 40% करके आप लोग 3 में divide करके आप लोग कर सकते हैं 40-40-20 इसाब से आप लोग कर सकते हैं इससे करोगे तो बहुत safest way रहता है आपके पैसे को आप लोग का डूबने की चांस थोड़ी से कम रहता है ठीक है अगर एक में भी डूब जाता है या लॉस होता है डूब तो नहीं जाएगा directly लॉस होता है तो definitely दूसरे में अगर profit होता है तो आप लोग balance कर सकते हो ठीक है जहिता आज के वीडियो उम्हेद करता हूँ आपको वीडियो पसंदा है और वीडियो पसंदा है तो प्लीज वीडियो को लाइक केजिए चैनल को सबस्क्राइब केजिए और ऐसे वीडियो के लिए kindly सब्सक्राइब करके बेल ऐकन चरूब प्रेस करें and thank you so much for watching this video. Buh-bye.